हेलो दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी पॉइंट ज़ीरो वन में। मैं दीपक। दोस्तों, हमने उत्तराखंड क्वेश्चन एंड आंसर की सीरीज स्टार्ट की थी, जो आपके आने वाले VDO VPDO एग्ज़ाम में बहुत हेल्पफुल होगी। दोस्तों, आज सीरीज़ का छठवां वीडियो है। अगर आपने पांचवा वीडियो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो को वॉच कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको आने वाले वीडियोस की पूरी जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, कार्तिकेयपुर वंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों, आपको बताना है कार्तिकेयपुर वंश का संस्थापक कौन था। इसका सही जवाब है बसंत देव। जो बसंत देव है वो कार्तिकेयपुर का संस्थापक था। आज का अगला प्रश्न दोस्तों, खरपर देव की पत्नी का नाम क्या था? तो दोस्तों, आपको खरपर देव की पत्नी का नाम बताना है, जो कि है कल्याण देवी। कल्याण देवी खरपर देव की पत्नी का नाम है। आज का अगला प्रश्न दोस्तों, कत्यूरी वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? दोस्तों, आपको कत्यूरी वंश का सबसे प्रतापी राजा बताना है, जो कि है ललित सूरदेव। ललित सूरदेव कत्यूरी वंश का सबसे प्रतापी राजा है। तो दोस्तों, अगला प्रश्न है आपका, बैजनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो दोस्तों, इसका आंसर है भूदेव। भूदेव ने कराया था बैजनाथ मंदिर का निर्माण। आज का अगला प्रश्न है, कार्तिकेयपुर राजाओं की राजभाषा क्या थी? तो दोस्तों, कार्तिकेयपुर राजाओं की राजभाषा थी संस्कृत, और जो उनकी लोक भाषा थी वो थी पाली। आज का अगला प्रश्न दोस्तों, कत्यूरियों के समय भूमि मापन अधिकारी कौन होता था? तो दोस्तों, आपको कत्यूरियों के समय भूमि मापन अधिकारी बताना है, जो कि है प्रमवातार। प्रमवातार होता था। अगला प्रश्न दोस्तों आज का, कत्यूरी कत्यूरी कालीन मंदिर के प्रकार। आपको कत्यूरी कालीन जो मंदिर है उनके प्रकार बताने, कैसे उनके मंदिर होते थे कत्यूरी काल में। तो जो मंदिर होते थे वो दो प्रकार के होते थे दोस्तों, एक थे छत्रयुक्त मंदिर, दूसरे होते थे शिखर युक्त मंदिर। आज का अगला प्रश्न दोस्तों, दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। पांडुकेश्वर ताम्रपत्र किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही जवाब है ललित सूरदेव। ललित सूरदेव से संबंधित है पांडुकेश्वर ताम्रपत्र। दोस्तों आज का अगला प्रश्न, कार्तिकेयपुर वंश में प्रांतपाल व घटपाल कौन होता था? तो दोस्तों आपको बताना है कार्तिकेयपुर वंश में प्रांतपाल व घटपाल कौन होता था। तो दोस्तों जो प्रांतपाल होता था वो था सीमाओं की सुरक्षा करने वाला, जो जो राज्य की सीमाओं की सुरक्षा करता था उसे प्रांतपाल बोलते थे। और घटपाल जो होता था जो वो गिरिद्वारों के रक्षक, गिरिद्वारों के रक्षक जो होते थे उन्हें घटपाल कहते थे। दोस्तों आज का अगला प्रश्न, कत्यूरी काल में आय के साधन क्या क्या थे? तो दोस्तों आपको कत्यूरी काल में आय का साधन बताना, आय के साधन क्या क्या थे। तो मेन जो थे दोस्तों कत्यूरी काल में आय के साधन थे आपके कृषि, वन और खनिज संपदा। तो दोस्तों ये तीन मेन आय के साथ आय के साधन थे कत्यूरी काल में। दोस्तों आपको ये जो सीरीज़ हमने स्टार्ट की है VDO/VPDO की, ये आपको कैसे लग रही है आप कमेंट करके बताइए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।